तो राम राम गाइज सभी को, आपको एक बार फिर से मेरी ओर से। तो गाइज चलो शुरुआत कर लेते हैं आज के वीडियो में। आपका स्वागत है आज के मैच में। अगर आपको यकीन नहीं है इस भविष्यवाणी ज्योतिष शास्त्र पर, ज्योतिष विज्ञान पर, राशियों के अनुसार मैच के प्रेडिक्शन पर, तो आप मेरी पिछली वीडियो का जाके डिस वो पिछली वीडियो के जाके चेक सकते हो प्रेडिक्शन को कि कैसा बताया था। और पिछली क्या आप मेरी किसी भी वीडियो का जाके चेक कर सकते हो मैचों के अनुसार कि कैसा प्रेडिक्शन बताया था, फिर आपको यकीन आ जाएगा। और इससे पहले अगर आपको यकीन नहीं है तो ज़रूर देखे जाके, अगर आपको यकीन आ जाएगा। अगर आप चलो अब हम शुरुआत कर लेते हैं आज के मैच में। हमें पता चल गया है कि प्लेऑफ में जा चुकी हैं अब चार की चार टीमें। और अब हम बाद के पहले मैच के बारे में बात करने वाले हैं। प्लेऑफ के के बारे में वो खेला जाएगा CSK वर्सेस GT के बीच, Gujarat Giants versus Chennai Super Kings के बीच। तो चलो अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं चेन्नई सुपर किंग्स के बारे में कि आपको इस आज के दिन किस खिलाड़ी का कैसा प्रदर्शन देखने को मिलेगा चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से। अगर आप एक बार ध्यान से सुन ले कि वीडियो को स्किप कर कर के मत देखना, वरना आपको आधा अधूरा ज्ञान ही प्राप्त होगा। इस चलो गाइज इसी के साथ साथ आज की वीडियो की शुरुआत कर ही लेते हैं। तो गाइज आपको आज के दिन बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिलेगा इनकी बॉलिंग की तरफ से दीपक चाहर का। आज के दिन इनका बॉलिंग लाजवाब रहेगी। और इसी के साथ साथ इसकी बॉलिंग बॉलिंग के साथ साथ अगले खिलाड़ी हैं इनके एम सेंटनर, अगर ये खेले तो इनका भी लाजवाब प्रदर्शन रहेगा और बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन रहेगा इनका अपनी टीम के लिए। और अगले खिलाड़ी हैं इन्हीं की टीम में वो हैं रविंद्र जडेजा। आज के दिन इनका भी शानदार प्रदर्शन रहेगा अपनी टीम के लिए। रविंद्र जडेजा का भी बहुत ही बढ़िया रहेगा, लगभग बीस से ज़्यादा का प्रदर्शन रहेगा अपनी टीम के लिए। तो गाइज अगले खिलाड़ी हैं इनके इनके बारे में थोड़ा सा डाउट है फिफ्टी फिफ्टी, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर इस खिलाड़ी का भी अच्छा प्रदर्शन रहेगा, वो है मोइन अली। मोइन अली का भी लगभग आज के दिन बढ़िया प्रदर्शन रहेगा राशि और ग्रहों के अनुसार मोइन अली का भी। तो इसी के साथ साथ गाइस चलो अब हम बात कर लेते हैं दूसरी टीम गुजरात जायंट्स के बारे में। आज के दिन इनकी तरफ से आपको फिर से एक बार और फिर से बल्ला देखने को चलता हुआ देखने को मिलेगा शुभमन गिल का। आज के दिन इनके भी राशि और आंकड़े अच्छे बने हुए हैं शुभमन गिल के भी, इनके भी आज के दिन बढ़िया प्रदर्शन रहेगा। और इसी के साथ साथ अगले खिलाड़ी हैं विजय शंकर, अगर इन इनकी बारी आई तो इनका भी बहुत ही शानदार प्रदर्शन देखने को मिलेगा आपको विजय शंकर का भी। और इनके बॉलर हैं अगले खिलाड़ी मोहम्मद शमी, इनका भी आज के दिन बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन रहेगा मोहम्मद शमी का भी। लेकिन मोहम्मद शमी मोहम्मद शमी में गाइस थोड़ा सा डाउट है, इसीलिए ज़्यादा नहीं कह सकते। मैं आपको पहले ही बता दूंगा जिसमें मुझे डाउट दिखेगा, जिस खिलाड़ी में मोहम्मद शमी में थोड़ा सा डाउट है गाइस, इसीलिए बता रहा हूँ। तो चलो गाइस अगले खिलाड़ी की तरफ प्रस्थान करते हैं, अगले खिलाड़ी की तरफ बढ़ते हैं। अगले खिलाड़ी हैं जोश लिटल, अगर ये खेले तो इनका भी बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन रहेगा अपनी टीम के लिए जोश लिटल का।
तो गाइज आपने ये सब तो सुन लिया कि कौन कौन से खिलाड़ी कैसा खेलेंगे, कौन से अच्छा खेलेंगे, और इससे भी महत्वपूर्ण हो जाता है गाइज किस खिलाड़ी का आज के दिन ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं होगा। तो चलो अब हम शुरुआत कर ही लेते हैं कि आज आपको आज के दिन किस खिलाड़ी का सीएसके की तरफ से ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं देखने को मिलेगा राशि और ग्रहों के अनुसार। तो इसी के साथ साथ सबसे पहले नाम आता है, लगभग ऐसा नहीं कह सकते कि बिल्कुल बुरा खेलेंगे और बिल्कुल अच्छा भी नहीं कह सकते। मैं पहले बीच के खिलाड़ी भी होते हैं कुछ, इनका बीच का प्रदर्शन रहेगा, वो हैं अंबाती रायडू। अंबाती रायडू का बीच का प्रदर्शन रहेगा और गाइस लगभग बीच से कम का प्रदर्शन रह सकता है इस इस आज के दिन अजिंक्य रहाणे का। अजिंक्य रहाणे का ऐसा ही बना हुआ है और लगभग बीच का प्रदर्शन रहेगा अजिंक्य रहाणे का। तो ऐसा लग रहा है बीच से थोड़ा सा बीच ही का लग रहा है गाइस। और एमथिस खाना का भी ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा आज के दिन एमथिस खाना। और इसी के साथ साथ इनके बस ऋतुराज गायकवाड़ का गाइस हमें पक्का नहीं पता, तो चलो छोड़ो इस इन एमथिस खाना का तो ऐसा ही है गाइस। और महेंद्र सिंह धोनी का भी ऐसा ही है, अगर बैटिंग मिली तो महेंद्र सिंह धोनी भी कुछ, अगर पहले बैटिंग आई तो, अगर महेंद्र सिंह धोनी की बारी आई तो एम एस धोनी का भी लगभग आज के दिन ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, इनका भी आज के दिन बीच का प्रदर्शन रहेगा, बीच का, बीच से कम का भी हो सकता है लेकिन बीच के आसपास ही का रहेगा ज़्यादातर। तो चलो अब हम शुरुआत कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में, वो है GT Gujarat Giants. Gujarat Gujarat Giants की तरफ से अगर जीटी की बारी बाद में आई तो रिद्धिमान साहा का कुछ ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं रहेगा। अगर पहले आई जीटी की बारी तो बीच का प्रदर्शन रहेगा रिद्धिमान साहा का। लगभग ऐसे संकेत बन रहे हैं कि रिद्धिमान साहा का बीच का प्रदर्शन रहेगा, बीच से कम का भी रहेगा लेकिन ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं रहेगा रिद्धिमान साहा का। और इसी के साथ साथ अगले खिलाड़ी हैं हमारे इस टीम में मैथवेड्स, अगर ये खेले तो इनका भी कुछ ऐसा ही दिख रहा है रिद्धिमान शाह के जैसा, इनका भी लगभग बीच के आसपास के आंकड़े बने हुए हैं। और अगले खिलाड़ी हैं इनके जीटी के बॉलर, इनके बारे में गाइस थोड़ा सा डाउट है, लेकिन डाउट में भी कुछ ऐसा हम आपको बता दें कि ज़्यादातर ऐसा लग रहा है कि इनका भी आज के दिन अच्छा प्रदर्शन नहीं रहेगा। अल्जारी जोसेफ का, अल्जारी जोसेफ आज के दिन इनके भी कुछ आंकड़े ऐसे साबित हो रहे हैं, आज के दिन ये अपनी टीम के लिए महंगे साबित हो सकते हैं अल्जारी जोसेफ। तो मेरे भाइयों आपको अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलो अब हम शुरुआत कर लेते हैं अगले खिलाड़ी की जीटी की तरफ से कि किस खिलाड़ी का ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं रहेगा। ऐसे ही आज के दिन लगभग बीच का प्रदर्शन रहेगा, राशियों के आंकड़े आ रहे हैं हार्दिक पांड्या के, इनके कप्तान गुजरात जायंट्स के बीच का प्रदर्शन रहेगा, बीच से कम का भी रह सकता है। हार्दिक पांड्या का लगभग मध्य प्रदर्शन रहेगा आज के दिन हार्दिक पांड्या का।
और इसी के साथ साथ गाइज अगले खिलाड़ी हैं राहुल तेवतिया। राहुल तेवतिया का गाइज पक्का नहीं पता, इनके फिफ्टी फिफ्टी चांस दोनों तरफ बने हुए हैं, चल भी सकते हैं और नहीं भी। लेकिन हम आपको पहले ही अलर्ट कर देते हैं, जिनके बारे में मुझे डाउट होता है मैं आपको बता देता हूं, हर बार की तरह मैंने आज भी बता दिया। तो तो गाइज आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी के साथ साथ धन्यवाद।